उन्नीस सौ उनहत्तर में स्थापित सत्तावन मुस्लिम देशों का समूह ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन में भारत को बुलाए जाने को लेकर शाह महमूद कुरैशी फिर चिढ़ गए हैं। जनाब इतने बेचैन है कि सऊदी अरब को पुनः धमकी दे रहे हैं कि अगर भारत को ओ आई सी की बैठकों में बुलाया जाता है तो यह पाकिस्तान को हरगिज मंजूर नहीं होगा। मगर सऊदी अरब ने शाह महमूद कुरैशी के अंगवस्त्र का रंग बताते हुए कहा है कि कुर्ता मत उठवाओ, नहीं तो फटे निक्कर का रंग सबको पता चल जाएगा। इस वक्त ओ आई सी अपनी स्थापना की पचासवीं सालगिरह मना रहा है। फरवरी मार्च दो हज़ार उन्नीस में ओ आई सी की छियालीसवीं बैठक को संबोधित करने के लिए सऊदी अरब के विदेश मंत्री शेख अब्दुल्ला बिन जायद वाहयान ने सुषमा स्वराज को आमंत्रित किया था, जिससे पाकिस्तान इतना चिढ़ा कि उसने इस बैठक का बहिष्कार कर दिया। दो दिवसीय चले इस कार्यक्रम में पाकिस्तान की कुर्सी पर केवल खटमल नाच ही होता रहा। बड़ी बात यह है कि सऊदी अरब अब इस बात पर जोर दे रहा है कि भारत को ओ आई सी का पर्यवेक्षक या सदस्य बनाया जाना चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान में मुसलमानों की आबादी इस देश की दूसरी घनी आबादी है, जो लगभग सत्रह करोड़ के आसपास है। सऊदी अरब का यह भी तर्क है कि भारत को इस बैठक में शामिल किए जाने से मुस्लिम बहुल देशों और अरब के साथ संबंधों को मजबूत करने में सफलता मिलेगी। मामला इतना गंभीर है कि शाह महमूद कुरैशी तो सऊदी अरब में अपने कुर्ते खुद धो ही रहे थे, इमरान खान भी कल इकतीस मई को तहमंद और टोपियों का गट्ठर लेकर सऊदी की तरफ दौड़ लगा रहे हैं। पाकिस्तान की तशरीफ के नीचे यह सोचकर ही अंगारे बरस रहे हैं कि यदि सऊदी ने भारत को ओ आई सी का सदस्य बना दिया तो उसकी खटिया के पाए को दीमक लगने से कोई नहीं बचा सकेगा। दरअसल ओ आई सी दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ऐसा संगठन है जिसमें सत्तावन देशों की एक पॉइंट नौ खरब जनसंख्या आती है। सऊदी यदि भारत को इसमें शामिल कराने में सफल हो जाता है तो यह दुनिया का सबसे बड़ा संगठन बन जाएगा। मतलब फिर इस संगठन में भी भारत की एक सौ तीस करोड़ जनसंख्या के जुड़ जाने से कोई भी दूसरा समूह इसका मुकाबला नहीं कर पाएगा। पर बात केवल ओ आई सी के बड़ा संगठन बनने तक ही सीमित नहीं है। भारत दो हज़ार उन्नीस के अंत तक दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहा है। ऐसे में धनी मुस्लिम देशों की निगाह भारत पर टिकी हुई है, जहां वह अपना निवेश करके लाभ कमा सके। भारत लोकतांत्रिक होने के साथ दुनिया के सर्वाधिक विश्वसनीय देशों में से एक है। पाकिस्तान के पायजामे में ओ आई सी ने मार्च दो हज़ार उन्नीस में ही दाग लगा दिया था। पाकिस्तान को लगता था कि वह परमाणु शक्ति होने के लिहाज से मुस्लिम देशों का नेता है, इसीलिए उसकी लंबरदारी के आगे भारत को नहीं बुलाया जाएगा। पर ओ आई सी ने पाकिस्तान के पिछवाड़े पर जो लात मारी उसका जख्म अभी तक नीला है। पाकिस्तान की समस्या यह है कि अगर ओ आई सी में भारत को शामिल करा लिया गया तो कश्मीर और भारतीय मुसलमानों को लेकर वह जो प्रोपेगेंडा चलाता है उसका अल्लाह ही मालिक हो जाएगा। भारत के ओ आई सी का सदस्य बन जाने के बाद पाकिस्तान के झूठ के ढिंढोरे फिर अधिक दिन नहीं बज पाएंगे।
अब दोनों चेला गुरु मतलब कुरैशी और पठान का बच्चा दोनों सऊदी अरब की रसोई में बर्तन साफ करके उसे मनाने की कोशिश कर रहे हैं या कोशिश करेंगे, पर कोशिशें भारत ने भी तेज कर दी है। भारत भी ठान चुका है कि ओ आई सी में भारत की बादशाहत कायम करनी है। भारत जानता है कि यह ऐसा मंच है जहां पाकिस्तान अभी तक उछल रहा है, मतलब इस खटारा पाकिस्तान का पिटारा यहां से भी उठना जरूरी हो गया है। चेला गुरु को दस्त का प्रकोप शुरू हो चुका है और मोदी सरकार तथा दुनिया की सर्वश्रेष्ठ विदेश मंत्री अपनी कूटनीति के तर्क से तीरों को धार दे चुकी है, जो चलते ही सीधे पाकिस्तान की तशरीफ पर लगेंगे और गुरु चेला बिना दौड़े ही पाकिस्तान में पहुंच जाएंगे। ओ आई सी की पचासवीं सालगिरह मनाई जा रही है, पर विदाई और जग हसाई गिरह पाकिस्तान की होने वाली है। सऊदी में डेरा डाले बैठे कुरैशी चापलूसी की सारी हदें पार करके शेखों को घुट्टी पिलाने का प्रयास कर रहे हैं। कुरैशी चाहते हैं कि इस कॉन्फ्रेंस में कश्मीर मुद्दा उठाने की इजाजत पाकिस्तान को दी जाए, जबकि सऊदी के विदेश मंत्री ने पाकिस्तान को भारत के खिलाफ बोलने से बचने की सलाह दी है। उनका कहना है कि इस वक्त पाकिस्तान को भारत से संबंध सुधारने की तरफ बढ़ना चाहिए। ऐसे विवादित मुद्दे उठाएंगे तो इसका गलत संदेश जाएगा, फिर भारत बिगड़ गया तो पाकिस्तान को लेने के देने पड़ सकते हैं। मतलब साफ है, पाकिस्तान जिस सऊदी अरब को अपना शुभचिंतक समझता था, अब वही पाकिस्तान को पलीता लगाकर वही ओ आई सी में भारत की हिमायत तो कर ही रहा है, उसके खिलाफ बोलने से पाकिस्तान को रोक भी रहा है। यानी मोदी सरकार ने दो हज़ार चौदह में जिस कूटनीति का आगाज किया था, उसका प्रभाव दुनिया के देशों में इतना विस्तारित हो चुका है कि जो किसी मंच पर भारत के मौजूद ना होने के बावजूद भी भारत की सार्थकता कम नहीं होने देती। अब वह दिन दूर नहीं जब ओ आई सी जैसे मंच से भी पाकिस्तान के पर कट सकते हैं, और शायद पाकिस्तान को इस वक्त यही चिंता खाई जा रही है, तभी तो गुरु चेले सऊदी रसोई के बर्तन मांजने के लिए पोछा भी साथ लेकर गए हैं। आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। आपसे शीघ्र भेंट होगी, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। जय जवान जय किसान जय हिंद, वंदे मातरम।